प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी ने आज 12 वजे के आसपास देश को संपोधित किया अभी अभी एक बड़ी खबर सामने आई है जिसमें प्रधान मंत्री ने ट्वीट कर इसकी घोशना की है प्रधान मंत्री ने बताया कि इस संदेश को टीवी, रेडियो और सोशल मीडिया की जरिये सुन सकते है नरेंडर मोदी ने आज सुबही काबिनेट की बड़ी बैटक बुलाई थी इसमें सभी काबिनेट मंत्रीयों के आलावा सुरक्ष समिती के सदस्य भी शामिल थे इस घोशना के पाद पूरे देश की नजर उन पर है इस गोड़ान प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी ने अपने संदेश में क्या कहा आईए जाते है रूश और चीन को यह उपलब्दी हासिल थी अब भारत चौथा देश है जिसने आज यह सिद्धी प्राप्त की है हर हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता है कुछी समय पूर्व हमारे वैज्ञानिकों ने अंत्रीक्ष में स्पेस में तीन सो किलोमेटर दूर यह सिद्धी प्राप्त की है लो हर हिंदुस्तानी के लिए मैं एक इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता है एलियो लो आर्बिट मैं यह लायू सेटलाइट जो की एक पूर्वा निर्धारित लक्ष ता उसे एंटी सेटलाइट एसेट और मिसाल द्वारा मार गिराया गया लायू सेटलाइट को सिर्फ तीन मिनिट में सभलता पूर्वत लो आर्बिट यह आप्रेशन पूरा किया गया लायू सेटलाइट जो की एक पूर्वा निर्धारित यह अस्त्यंत कठीन आप्रेशन था जिसमें बहुत ही उच्च कोटी की मिसाल द्वारा तकनीकी शम्ताती अवशक्तात को सिर्फ ती वैक्यानिकों द्वारा सभी निर्धारित लक्ष और उद्देश प्राप्त कर लिए गए हैं मिशन शक्ती हम सभी मिशन भारतियों के लिए यह गर्व की बात है यह पराक्रम जिसमें भारत में ही विख्षित एंटी सेटलाइट तकनीकी एस्ट मिसाइल द्वारा सिद्ध किया गया है सर्व प्रथम मैं सभी मिशन सक्ती से जुड़े और उद्देश सभी डियारेडियो वैज्ञानी को अनुसंधान करता हूं तथा अन्यस समंदिक कर्विश की बात है बहुत बहुत बढ़ाई देता है जिनोंने इस असाधारन सभलता को प्रांप्त करने में नोगदान की आज फिर उन्होंने देश का मान बढ़ाया है हमें हमारे वैज्ञानी को अपर गर्व है तथा अन्यस समंदिक कर्विश की बात है आज हमारे जीवन सहली का एक महत्वपन हिस्सा बन गया है असाधारन सभलता है आज हमारे पास परियाप्त संख्या में जोगदान की उपगरह उतलबत है जो अलग अलग शेत्रों के विकास में अपना बहु मुल्य योगदान दे रहे है जैसे करशी रच्षा अंत्री दुरच्षा आपदा प्रबंदम डियास्ट्रा टीवी मौसम की जानकारिया नेविगेशन शिक्षा के खेत्र में मेडिकल के खेत्र में ऐसे अनेक खेत्र है हमारे उपगर उपग्रहों का लाब सभी को मिल रहा है चाहे वो किसान हो मचवारे हो विद्यारती हो स्वरक्षा बल हो दूसरी और चाहे वो रेलवे हो हवाई जहाज हो पानी के जहाज हो या परिचालन की कोई भी बात हो इन सभी जगह उपग्रहों का उप्योग किया जा रहा है विश्व में स्पेस और सेटलाइट का महत्व बढ़ते ही जाने वाला है शायद जीवन इसके बिना अध्वरा हो जाएगा ऐसी स्थिति में इन सभी उपकरणों की सुरक्षा पुक्ता करना भी उतना ही महत्वपूर है आज की एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल भारत की सुरक्षा की दुरुस्ति से और भारत की विकास यात्रा की दुरुस्ति से देश को एक नई मजबूती देगा मैं आज विश्वर सबुदाय को भी आस्वस्त करना चाहता हूं कि हमने जो नई शम्ता प्राप्त की है या किसी के विरुद्ध नहीं है या तेज गती से आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान की रक्षात्मक पहल है और चीन को भारत हमेशा से ही अंत्रिक्ष में हत्यारों की होड के विरुद्ध रहा है और इस से इस नीती में कोई बढ़लाव नहीं आया है आज का यह परिक्षरम ता प्रत की किसी भी तरह के आंतरराश्य कानून अथ्वा संधी समझोतों का उलंगन नहीं करता है हम आधूनिक तक्णिक का उपयोग देश के एक सो तीस करोर नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्यान के लिए ही करना चाहते है इस छेत्र में शांती और सुरक्षा का माहोल बनाने के लिए एक मजबूत भारत का होना आवशक है हमारा सामरिक उदेश शांती बनाए रखना है ना कि युद्ध का माहोल बनाना प्यारे देश्वासियों भारत ने अंतरिक शेत्र में जो काम किया है उसका मुन उदेश भारत की सुरक्षा भारत का आर्थिक विकास और भारत की तकनीकी प्रगति है आज का यह मिशन आज का यह मिशन शक्ति इन सपनों को सुरक्षित करने की और एक एहम कदम है जो इन तीनों स्तंभों की सुरक्षा के लिए आवशक था आज की सभलता को आने वाले समय में एक सुरक्षित राष्ट समर्द राष्ट और शांति प्रिया राष्ट की और बढ़ते कदम के रुप में देखना चाहिए यह महत्वपुण है कि हम आगे बढ़ें और अपने आपको भविशकी चुनवतियों के लिए तैयार करें हमें भविशकी चुनवतियों का सामना करने तदा अपने लोगों के जीवन स्तर में सकारात्मत बढ़लाव लाने के लिए आदुनिक तक्रिक को अपना ना ही होगा सभी भारतमासी बविशकी चुनवतियों का सामना आत्म विश्वात से करें और सुरक्षित महसूस करें यही हमारा लक्ष है मुझे अपने लोगों की कर्मटता प्रतिवध्यता समर्पान और योगता पर पूर्ण विश्वास है हमनी संदे एक जुड होकर एक शक्तिशाली खुशाल और सुरक्षित भारत का अंदिर्बान करें मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूं जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके और चलने की हिम्मत भी जुटा सके सभी देश्वास्यों को आज की इस महान उप्लब्दी के लिए बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत छुप कामराएं और इस पराक्रम को करने वाले सभी मेरे साथ्यों को फिर एक बार अभिननन करता हूं भाध माता कीजे भारत माता कीजे भारत माता कीजे तो अगिर इसमस की खबर देखने की लिए आजी प्ले से मने संद्रिया ढाउंडोड करे और इस चैनल कोई सब्स्राबर शेकर ना पल Gemeत ऐस झाल झाल